नमस्कार, आपका स्वागत Asia News India में, आपके साथ मैं पूनम। शनिवार शाम जो मोमेंट कैमरे में कैद हुआ वो बहुत कम देखने को मिलता है। हम बात कर रहे हैं सनी देओल और ईशा देओल की। काफ़ी सालों बाद सौतेले भाई बहन एक दूसरे के साथ दिखे। ईशा देओल ने क्लोज फ्रेंड और रिलेटिव्स के लिए ग़दर 2 की स्क्रीनिंग रखी थी। इस मौके पर ईशा ने सनी और बॉबी के साथ फोटो भी खिंचवाई। यह मोमेंट इसलिए रेयर है क्योंकि सनी देओल और हेमा मालिनी के रिश्ते कभी बेहतर रहे नहीं। जाहिर है कि दोनों लड़कियां ईशा और आना भी सनी और बॉबी के साथ उतनी घुल मिल नहीं पाई। ईशा ने इससे जुड़ा एक किस्सा शेयर किया। उन्होंने लिखा, शहर को दहाड़ने दो। इसके साथ उन्होंने सनी देओल को टैग भी किया था। इसके अलावा उन्होंने ग़दर 2 का ट्रेलर भी शेयर किया था। ऐसा लगता है कि ग़दर 2 की रिलीज के साथ देओल फैमिली के सारे गिले शिकवे खत्म हो जाएंगे। ईशा का जेस्चर इसलिए चौंकाने वाला है क्योंकि अभी कुछ दिनों सनी के बेटे देओल की शादी में मौजूद नहीं थी। हालांकि सोशल मीडिया पर उन्होंने करण को बधाई दी थी, लेकिन शादी में उनकी गैर मौजूदगी यह दर्शा रही थी कि शायद उन लोगों के रिश्ते बेहतर नहीं हो पाए। खबरें थी कि ईशा और आहना दोनों ही करण की शादी में इनवाइटेड थी, पर दोनों शादी के रस्मों से दूर रहीं। जून 2012 में ईशा ने बिजनेसमैन भरत तख्तानी से शादी की थी। तब सनी और बॉबी भी वहां नहीं पहुंचे थे। तब सनी के चचेरे भाई एक्टर अभय देओल ने ईशा की शादी के दौरान बतौर भाई शादी की सभी रस्में निभाई थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक सनी और बॉबी ईशा की शादी में इसलिए नहीं पहुंचे थे क्योंकि वह अपनी मां को तकलीफ नहीं देना चाहते थे। उस वक्त जब धर्मेंद्र से पूछा गया तो उन्होंने कुछ भी कहने से इनकार कर दिया। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।